स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री विपिन सिंह परमार ने कहा है कि हिमाचल प्रदेश में स्वास्थ्य सुविधाओं को और मजबूत किया जाएगा, जिससे लोगों को घर द्वार पर ही बेहतर और गुणवत्तापूर्वक स्वास्थ्य सेवाएं उपलब्ध हो सकें। वे आज सिविल हॉस्पिटल सुंदरनगर में निर्मित सराय भवन का उद्घाटन करने के बाद जनसभा को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार द्वारा लोगों को बेहतर स्वास्थ्य सुविधाएं प्रदान करने के हर संभव प्रयास किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य संस्थानों में लोगों को सभी मूलभूत सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएं ताकि लोगों को किसी भी तरह की परेशानी न हो सके। परमार ने कहा कि प्रदेश की जनता को 330 प्रकार की दवाइयां मुफ्त प्रदान की जा रही हैं। उन्होंने कहा कि चिकित्सकों की कमी को पूरा करने के लिए भी शीघ्र ही 100 एमबीबीएस और 200 आयुर्वेदिक चिकित्सकों की नियुक्तियां की जाएंगी। उन्होंने सुंदरनगर में 12 करोड़ 50 लाख रुपए की राशि से मातृ शिशु अस्पताल स्थापित किए जाने की बात भी कही। इस मौके पर उन्होंने सिविल हॉस्पिटल सुंदरनगर के सौंदर्यीकरण के लिए तीन लाख रुपए देने की घोषणा भी की। इस मौके पर स्थानीय विधायक राकेश जम्वाल ने भी अपने विचार रखे। इस मौके पर नाचन विधायक विनोद कुमार, बल्ह विधायक इंद्र सिंह गांधी, पूर्व मंत्री रूप सिंह ठाकुर, अध्यक्ष नगर परिषद पूनम शर्मा सहित अन्य गणमान्य लोग भी उपस्थित थे। k channel के लिए सुंदरनगर से विजय शर्मा की रिपोर्ट।